Hello friends, this is Himanshu from Dev Advisory. और आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर मेरे जो पांच फेवरेट Momentum Stocks है उसको डिस्कस करने वाले हैं। So basically these are squeeze structures और squeeze के स्ट्रक्चर की ब्यूटी ये है कि आप उसको कोई भी टाइम फ्रेम में ट्रेड कर सकते हो। फॉर एग्जांपल, जो कल हमने डिस्कस किए थे जितने भी स्ट्रक्चर्स squeeze के ही थे, but most of them were 60 minute और सिप्ला का जो स्ट्रक्चर था that was 30 minute. और जितने भी हमने स्टॉक्स डिस्कस किए थे उसमें एक अच्छा जितने मतलब जिसमें ट्रिगर हुआ था ट्रेड उसमें अच्छा मोमेंटम हमें देखने को मिला है। और what I have notice कि कई सारे लोगों ने ये इंपॉर्टेंट ट्रेड्स मिस कर दिए थे because they have not subscribe to the channel. और मैंने भी ये चीज़ नोटिस की है कि कई सारे लोगों ने चैनल को Subscribe नहीं किया। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को Subscribe करके आप बेल आइकन को प्रेस करके रखोगे तो कोई भी जो इम्पोर्टेंट अपडेट होगा वो आप मिस नहीं करोगे, आपको इमीडिएटली नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ये जो चैनल है उसको आप Subscribe कर लीजिए। तो जो पहला स्टॉक हम जो डिस्कस करने वाले हैं that is Narayana Hrudayalaya. तो यहाँ पर ये जो स्टॉक है उसका स्ट्रक्चर हम देखें तो पहले हम यहाँ पे टेक्निकल स्ट्रेंथ देखते हैं। तो technical strength is looking excellent, all the M As are positively align. और यहाँ पर आज का क्लोजिंग भी हम देखें तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग देखने को मिल रहा है यहाँ पर 600 के ऊपर। और यहाँ पर भी हम देखें तो 600 के ऊपर क्लोजिंग दिया था, फिर मोमेंटम करने का ट्राई किया तो माइट भी यहाँ पर क्या हो सकता है कि मार्केट जो है उस टाइम पे करेक्ट हुए तो, तो ये जो है रिट्रेसमेंट आया था। और आप देखिए कि रिट्रेसमेंट में कोई खास वॉल्यूम हमें देखने को नहीं मिला था और यहाँ पर वापस एक स्ट्रॉन्ग कमबैक किया हुआ ऐसा लग रहा है। और squeeze के स्ट्रक्चर की बात करें तो squeeze में हम देखें यहाँ पर तो मिड कॉम्प्रेशन squeeze है। सो माइट भी अब क्या है कि आज का जो हाई है एक इंपॉर्टेंट पिवट रह सकता है। 610 आज का हाई है, 610 के ऊपर एक अच्छा मोमेंटम होने की पॉसिबिलिटीज लग रही है बिकॉज आज भी देखोगे वॉल्यूम का थोड़ा एक्सपांसन है और ये जो स्टॉक है 52 वीक हाई की रेंज में आ गया है। तो 610 के ऊपर एक अच्छा मोमेंटम हो सकता है, ये एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर लग रहा है। तो ये स्टॉक आप अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हो। फिर जो दूसरा स्टॉक है that is Blue Star. Blue Star का स्ट्रक्चर भी मुझे ठीक ही लग रहा है। यहाँ पर देखिए कि ये स्टॉक को मैं पिछले कई टाइम से फॉलो कर रहा हूँ। 1030 का अलर्ट मैंने सेट करके रखा है और अलर्ट जो है मैंने कई बार आपको बताया, it is a very handy tool because live market के अंदर हमारा जो बैंडविड्थ होता है वो लिमिटेड हो जाता है, हम एक साथ बहुत सारे स्टॉक्स को ट्रैक नहीं कर पाते हैं। So the best way to deal with such types of issue is to use an alert. Alert का टूल यूज़ कीजिए, जिससे क्या है कि जब भी कोई अलर्ट आपने सेट किया है तो इमीडिएटली पॉपअप होके आ जाएगा। सो आप उसको ट्रेड को फिर लाइव मार्केट में अच्छे से प्लान कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने 1030 के आसपास का अलर्ट सेट करके रखा है और यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर आप देखोगे तो squeeze पहले क्या था, यहाँ पर मिड कॉम्प्रेशन squeeze थी और अब हाई कॉम्प्रेशन squeeze है। दैट मीन्स कि यहाँ पर देखिए मैंने रेंज भी मार्क करके रखा है, काफ़ी टाइट रेंज में ट्रेड कर रहा है और इंपॉर्टेंट पिवोट है दैट इज़ अराउंड 1030। तो 1030 के ऊपर एक अच्छा मोमेंटम होने की पॉसिबिलिटीज़ है, बिकॉज यहाँ पर टेक्निकल स्ट्रेंथ की भी बात करें हम, technical strength is also looking good यहाँ पर। तो 1030 के ऊपर ये जो स्टॉक है ब्लू स्टार एक अच्छा मोमेंटम कर सकता है शॉर्ट टू मीडियम टर्म में, तो आप उसको आप अपनी वॉच लिस्ट में लगा के रख सकते हो। फिर जो तीसरा स्टॉक है that is Suprajit engineering. Suprajit engineering का स्ट्रक्चर भी मुझे थोड़ा यहाँ पर ठीक लग रहा है, बिकॉज यहाँ पे देखिए कि जो squeeze है try to fire on the down side, but down side momentum अब स्लो हो गया है। अब यहाँ पर हाई कॉम्प्रेशन squeeze है और प्राइस जो है यहाँ पर 20 EMA के आसपास ही फ्लर्टिंग कर रहा है और धीरे धीरे आप देखोगे यहाँ पर वॉल्यूम का भी थोड़ा बहुत एक्सपांशन देखने को मिल रहा है। और ये एक पैनिक लो, ये कंसेप्ट मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया हुआ है। यहाँ पर एक पैनिक लो भी बन गया अराउंड 370। तो ये जो स्टॉक है यहाँ पर ग्रेजुअली मोमेंटम बिल्टअप हो रहा हो ऐसा लग रहा है। मोमेंटम ऑसिलेटर या तो इंडिकेटर की हम बात करें, it is also above zero. तो माइट भी आज का जो हाई है दैट इज अराउंड 424। सो 424 के ऊपर एक अच्छा मोमेंटम हो सकता है। Immediately what we can expect, यहाँ पर जो स्विंग है 440 के आसपास का एक मीडियम टर्म का या तो शॉर्ट टर्म का टारगेट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो ये जो स्टॉक है इसका स्ट्रक्चर धीरे धीरे इंप्रूव हो रहा है, तो उसको आप अपनी वॉच लिस्ट में लगा के रख सकते हो। जो चौथा स्टॉक है दैट इज वैपको इंडिया। वैपको इंडिया का स्ट्रक्चर भी मुझे यहाँ पर थोड़ा ठीक ही लग रहा है because technical strength is excellent. और यहाँ पर भी देखिए मैंने 8300 के आसपास का अलर्ट सेट करके रखा है, बिकॉज 8300 के आसपास कई सारे स्विंग्स है और प्राइस आप देखोगे यहाँ पर 20 एंड 8 EMA के ऊपर ही कंसोलिडेट हो रहा है। सो माइट भी 8300 को ये क्रॉस करेगा वापस तो एक अच्छा मोमेंटम होने की पॉसिबिलिटीज लग रही है। और squeeze की स्ट्रेंथ की बात करें तो आप देखिए कि हाई कॉम्प्रेशन squeeze है, तो अगर ये squeeze भी फायर हुई तो एक स्ट्रॉन्ग अपसाइड मोमेंटम हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है। तो ये स्टॉक आप अपनी वॉच लिस्ट में लगा के रख सकते हो। फिर जो पांचवा स्टॉक है that is power grid corporation. Power grid corporation का स्ट्रक्चर हम देखें तो यहाँ पर देखें कि ये जो 198 के आसपास का स्विंग लो बनाया था उसके बाद स्ट्रॉन्ग कमबैक किया है, स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल बनाई थी यहाँ पर, और पिछले दो दिन से ये जो स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल है उसी की रेंज में यहाँ पर ट्रेड कर रहा है और रेंज जो है वो नैरो होती जा रही है। दैट मीन्स कि यहाँ पर इनसाइड बार था और ये भी इनसाइड बार है, तो ये कैंडल का हाई जो है दैट इज अराउंड 210, 210 के ऊपर एक अच्छा मोमेंटम हो सकता है। और ये भी क्या है, एक हाई प्रोबेबिलिटी ट्रेड सेटअप लग रहा है बिकॉज यहाँ पर हम देखें technical strength is excellent, all the MAs are positively align. और यहाँ पर squeeze की स्ट्रेंथ हम देखें मिड कॉम्प्रेशन squeeze है, तो ये स्ट्रक्चर भी मुझे ठीक लग रहा है। यहाँ पर 210 के ऊपर एक स्ट्रॉन्ग अपसाइड मोमेंटम होने की पॉसिबिलिटीज लग रही है, तो ये एक स्टॉक है जो आप अपनी वॉच लिस्ट में लगा के रख सकते हो। सो आई होप फ्रेंड्स कि ये सब चीज़ें जो मैंने आपके साथ डिस्कस की है, it might guide you in your trading. Thank you.